दाग अच्छे हैं। I am sure ये टैगलाइन आपने टीवी कमर्शियल में कभी ना कभी ज़रूर सुनी होगी, लेकिन ये टैगलाइन हर जगह फिट नहीं बैठती है क्योंकि आपके चेहरे के दाग बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hyperpigmentation marks के बारे में, Dark Circles के बारे में और आपके चेहरे पर हो जाने वाली झाइयों या दाग धब्बों के बारे में। दोस्तों, आपके चेहरे पर जो दाग धब्बे हो जाते हैं उसके लिए आज इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया home remedy बताने वाला हूं जिसको मेल्स और फीमेल्स दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं और इसकी मदद से अपने इन दाग धब्बों से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस बहुत ही बेहतरीन home remedy के बारे में। दोस्तों, स्किन में hyperpigmentation हो जाना बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है। आपने अक्सर देखा होगा कि अगर आपके एक बार इस तरह के मार्क्स आ जाते हैं तो वो हमेशा हमेशा के लिए रह जाते हैं और आप कुछ भी इस्तेमाल कर लें, किसी भी कीमत पर जाने का नाम नहीं लेते हैं। लेकिन आप घबराइए नहीं, क्योंकि आज इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको इस बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा दिलवा दूंगा। लेकिन कैसे, उसके लिए आपको इस्तेमाल करनी होगी ये home remedy, जिसके बारे में अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। इस home remedy को बनाने के लिए आपको सिर्फ चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। पहली चीज़ है तुलसी के पत्ते, दूसरी चीज़ है बेसन, तीसरी चीज़ है नींबू का रस और चौथी चीज़ है रोज़ वाटर। दोस्तों, तुलसी के पत्ते आपकी स्किन के कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करने के लिए और मिलाज्मा मार्क्स को या hyperpigmentation marks को कम करने के लिए साइंटिफिकली प्रूवन चीज़ है। इसके अंदर कुछ ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि आपके स्किन के कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करते हैं और स्किन के अंदर बहुत सारी अलग-अलग तरह की एलर्जीज़ को भी कम करने का काम करते हैं। बेसन के बारे में आप सभी लोग जानते हैं कि ये आपके स्किन कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करता है और स्किन के टेक्सचर को भी इम्प्रूव करने का काम करता है। नींबू का रस भी आपके hyperpigmentation marks को साफ करने का काम करता है और रोज़ वाटर भी आपकी स्किन के कॉम्प्लेक्शन के लिए, आपके स्किन के टेक्सचर के लिए और मॉइस्चर के लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चीज़ है। इन सभी चीज़ों को जब आप आपस में मिलाकर इस home remedy की तरह इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट्स मिलते हैं। आपका कॉम्प्लेक्शन भी इंप्रूव होता है और जो दाग धब्बे, Dark Circles आपके चेहरे पे हो जाते हैं वो भी साफ होने लगते हैं। इस home remedy को बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको लेने हैं थोड़े से तुलसी के पत्ते और उनको पीस लेना है। इसको आप खरल में भी पीस सकते हैं, इसको आप सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं या फिर मिक्सर ग्राइंडर में भी इसको आप पीस सकते हैं।
इसको पीसना जब आपको है तो थोड़ा सा इसमें डालना है आपको रोज़ वाटर, ताकि ये अच्छे से एक पेस्ट की शक्ल में बन जाए। जब ये रोज़ वाटर मिला के पीसने के बाद आपका तुलसी के पत्तों का पेस्ट बन जाए तो इसमें आपको मिलाना है थोड़ा सा बेसन और थोड़ा सा नींबू का रस, करीब आधा चम्मच नींबू का रस काफ़ी होगा। इतनी चीज़ें मिलाने के बाद आप इस पेस्ट को अपने पूरे के पूरे फेस के ऊपर as a face pack apply कीजिए और इसको 10 से 15 मिनट के लिए आप छोड़ दीजिए। 10 से 15 मिनट जब आप इसको वेट करेंगे तो ये सूखने लगेगा और इसमें आपको अपनी स्किन में खिंचाव महसूस होगा। जब ये सूखने लगे आपका फेस पैक और स्किन में खिंचाव आने लगे तो इसको आप नॉर्मल टैप वाटर से इसको वॉश कर लीजिए और रोज़ाना दिन में एक टाइम या मैक्सिमम दो टाइम आप इस फेस पैक को लगा सकते हैं। I am sure इसको जब आप लगाना शुरू करेंगे तो within seven to ten days ही आपको अपने दाग धब्बों में, Dark Circles में फ़र्क दिखाई देना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, अक्सर लोग मुझे रीच आउट करते हैं और पूछते हैं कि उन्होंने बहुत तरह की क्रीम्स और लोशंस इस्तेमाल कर लिए, लेकिन उनकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है, वहीं के वहीं दाग धब्बे वैसे के वैसे बने हुए हैं या कई बार चले भी गए हैं तो वापस से आ गए हैं। इसकी मेन वजह दोस्तों ये है कि हम जितने भी टॉपिकल लोशंस या क्रीम्स इस्तेमाल करते हैं उनका असर सिर्फ हमारी स्किन की बाहरी लेयर तक ही सीमित रहता है, अंदरूनी जो लेयर्स हैं हमारी स्किन की उन तक इसका इफेक्ट पहुंच ही नहीं पाता है। और इसीलिए आपको चाहिए कोई ऐसी चीज़ जो कि आपकी स्किन को फ्रॉम विद इन नरिश करे और उसके ग्लो को बढ़ाए और आपके दाग धब्बों को जड़ से ख़त्म करे। दोस्तों, इसी के लिए, इस नरिशमेंट के लिए कपिवा का एक प्रोडक्ट आता है स्किन ग्लो मिक्स, जिसके बारे में मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूं और इस वीडियो को बनाने के बाद बहुत सारे लोगों ने इसको इस्तेमाल किया और मुझे फीडबैक दिया कि उन्हें बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट्स इस प्रोडक्ट की मदद से मिले हैं। Kapiva skin glow mix basically एक ऐसा सप्लीमेंट है जिसमें आपको कुछ बहुत ही ज़बरदस्त ब्यूटी फूड्स मिलते हैं जो कि आपकी स्किन के अंदर हाइपर पिगमेंटेशन को कम करते हैं, Dark Spots को साफ करने का काम करते हैं, आपकी स्किन को अंदर से नरिश करते हैं और उसके ग्लो को इम्प्रूव करते हैं। इसके अंदर आपको दोस्तों रोज़ मिल जाता है, पोमीग्रेनेट मिलता है, अकाई बेरी मिलता है, ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट मिलता है, मुलेठी मिलता है और ब्लूबेरीज मिलते हैं और इसके साथ साथ और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें इसके अंदर डाली गई हैं जिनके एंटीऑक्सीडेंट्स आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। ग्लो मिक्स को आपको रोज़ाना लंच करने के बाद एक ग्लास पानी यानी करीब 200 ml पानी के अंदर इसका एक सैशे मिला के पीना होता है। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए मैं रिकमेंड करता हूं कि आप इसको करीब आठ हफ्ते रेगुलरली ज़रूर लें। शुरुआती जो दो से चार हफ्ते होंगे उसके अंदर आप देखेंगे कि आपकी स्किन के अंदर हाइड्रेशन बढ़ने लगेगा, यानी आपकी स्किन के अंदर मॉइस्चराइजेशन हो जाएगा, आपकी जो ड्राई स्किन पैचेस हैं वो धीरे धीरे कम होने लगेंगे। उसके नेक्स्ट जो चार से छः हफ्ते होंगे उसके अंदर आपको अपनी स्किन की इलास्टिसिटी के अंदर इंप्रूवमेंट दिखाई देगा और आप महसूस करेंगे कि आपकी स्किन का जो टेक्सचर है और जो सॉफ्टनेस है वो इम्प्रूव हो रही है। आपको छूने में अपनी स्किन हेल्दी और अच्छी महसूस होने लगेगी और जो फाइन लाइंस या रिंकल्स आपके चेहरे पे आने लगे थे वो धीरे धीरे घटने लगेंगे। इसके बाद फाइनली सिक्स्थ से लेके एट्थ वीक तक का जो टाइम होता है इसके अंदर आप देखेंगे कि आपकी स्किन के अंदर जो hyperpigmentation marks हैं और जो Dark Spots होते हैं वो धीरे धीरे घटने लगे हैं। 18 साल या उससे ज़्यादा उम्र वाले सभी मेल्स और फीमेल्स इन प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। इनके बारे में अगर आप और ज़्यादा जानना चाहते हैं या इनको परचेज़ करना चाहते हैं तो सभी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप इनको क्लिक करके इनके बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं और इनको ऑर्डर भी कर सकते हैं। अगर आप कपीवा की अपनी वेबसाइट से इन प्रोडक्ट्स को ऑर्डर करते हैं और coupon code GLOWMIX15 इस्तेमाल करते हैं तो आपको एडिशनल 15% का डिस्काउंट और मिल जाएगा, तो इस डिस्काउंट का फ़ायदा भी आप उठा सकते हैं। दोस्तों, फेस पैक की शक्ल में जो home remedy आज मैंने आपको बताई है या ये जो दोनों प्रोडक्ट्स आज मैंने आपको रिकमेंड किए हैं, इनके साथ अगर आप थोड़ा सा अपनी डाइट का भी ध्यान रखें तो आपको जो रिजल्ट्स हैं वो नेक्स्ट लेवल के भी मिल सकते हैं। विटामिन ए एक ऐसा विटामिन है दोस्तों जो कि hyperpigmentation को रोकने के लिए और उसको कम करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। इसलिए आपको अपनी डाइट में ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करनी ज़्यादा चाहिए जिनके अंदर विटामिन ए ज़्यादा पाया जाता है। अगर मैं आपको मोटा-मोटा बताऊं तो जिन फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का कलर येलो होता है या रेड होता है या जो वेजिटेबल्स ग्रीन लीफी होती हैं यानी हरे पत्तेदार होती हैं, इनके अंदर विटामिन ए बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पाया जाता है। तो ऐसी सब्जियों को आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए या ऐसे फ्रूट्स को आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अलावा विटामिन सी भी आपके अंदर hyperpigmentation को रोकने के लिए ज़रूरी होता है, तो आपको विटामिन सी रिच फूड्स का भी इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। विटामिन सी आमतौर पे खट्टे फलों के अंदर और रसीले फलों के अंदर मिलता है, जैसे कि नींबू है या संतरा है या मौसमी है, इनके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में विटामिन सी मिल जाता है। आंवला भी विटामिन सी का एक बहुत अच्छा सोर्स है, तो इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं या इन चीज़ों के आप जूसेस को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सीजनल फ्रूट्स और वेजिटेबल्स आपको ज़रूर खानी चाहिए। रोज़ाना एक से डेढ़ लीटर पानी आपको ज़रूर पीना चाहिए। स्ट्रेस से आपको बचना चाहिए, पॉल्यूशन से अपने आप को जहाँ तक पॉसिबल हो बचाना चाहिए और आठ घंटे की नींद आपको रोज़ाना ज़रूर लेनी चाहिए। दोस्तों, ये कुछ ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनको अक्सर हम लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन hyperpigmentation को रोकने के लिए इन चीज़ों को फॉलो करना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर करिए। मैं डॉक्टर सलीम आपसे फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.